Hey guys welcome back to my YouTube channel. So आज की रेसिपी में हम बनाएंगे झटपट one pot egg pulao जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए जी इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक बोल में डालने हैं दो अंडे। इसके बाद हमने थोड़ा सा इसमें नमक शामिल करना है और थोड़ी सी हमने ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करनी है और फिर हमने इसको अच्छी तरह से कर लेना है विस्क। उसके बाद पैन में हमने ऑयल डालना है around two to three tablespoon और फिर जब ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो फिर हमने इसके अंदर अपने अंडे ऐड कर देने हैं। अच्छा, अंडे मैंने यहाँ पे दो इस्तेमाल किए, लेकिन बाद में मैंने एक और इसी में शामिल कर दिया था क्योंकि मुझे दो कम लग रहे थे। तो आपकी मर्ज़ी है, आप दो डालें या तीन, इट्स अप टू यू. ठीक है, इसको फ्राई कर लेंगे सिंपल जिस तरह से फ्राई करते हैं और फिर हमने इसको निकाल लेना है किसी भी बोल वगैरह के अंदर। और फिर इसके बाद इसी पॉट में हमने ऐड करना है five to six tablespoon cooking. उसके बाद वन टीस्पून इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे और ज़ीरो को ज़ीरो ज़ीरे को हमने थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए सौते कर लेना है। इसके बाद हमने इसके अंदर कुटा हुआ लहसुन ऐड करना है वन टेबल स्पून और इसको भी हमने थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए सौते कर लेना है। इसके बाद हमने इसके अंदर दो कटी हुई हरी मिर्चें शामिल करनी है जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और फिर यहाँ पे मैंने दो प्याज ले ली थी जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, मीडियम साइज़ की प्याज थी। इसको भी हमने जो है मिक्स करना है और कुक कर लेना है जब तक कि प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाती। बस जी, जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगी तो फिर हमने इसके अंदर तीन कटे हुए टमाटर शामिल करने हैं मीडियम साइज़ के, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। इसके बाद अच्छी तरह से इसको हमने मिक्स करना है और फिर हमने इसके अंदर कुछ स्पाइसेस वगैरह ऐड करने हैं। तो सबसे पहले डालेंगे जी वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, इसके बाद जाएगा जी टू टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून डालेंगे इसमें ज़ीरा पाउडर। इसके बाद जाएगा जी हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। इसके बाद वन टीस्पून मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर है और ये है जी वन टीस्पून पेपरिका पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डाल दीजिएगा, नहीं तो स्किप कर दें। दो टू टेबल स्पून पानी का ऐड करेंगे और फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हमने कुक कर लेना है टू टू थ्री मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। दो से तीन मिनट के बाद हमने इसके अंदर थोड़ा सा पानी दोबारा से ऐड करना है और फिर हमने इसको कवर करके कुक कर लेना है तकरीबन पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, या फिर जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। सो पाँच मिनट के बाद इसका ऑयल भी सेपरेट हो गया है। इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे और फिर इसके बाद मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च कट कर ली थी, वो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। और मैंने एक छोटी सी प्याज ले ली थी जिसको मैंने डाइस्ड में कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे। एक मैंने अंडा उबाल लिया था, वो हम इसके अंदर चॉप करके ऐड कर देंगे और two sorry one tablespoon soya sauce add करेंगे, one tablespoon chilli sauce और फिर इसको अच्छी तरह से हमने कर लेना है मिक्स।
और मिक्स करने के बाद हमने इसके अंदर थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया शामिल करना है और मैंने यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्चें कट कर ली थी, वो ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने ढाई कप चावल ले लिए थे जिसको मैंने पहले से उबाला हुआ है, ठीक है। आप चाहें तो फ्रिज के रखे हुए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर कोई पुराने चावल रखे हुए तो आप इसमें भी बना सकते हैं। और ये है जी वही वाले अंडे जो हमने सबसे पहले फ्राई किए थे, वो शामिल कर देंगे और अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स। बस जी इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हमने इसको निकाल कर सर्व कर लेना है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, बहुत ही टेस्टी बना था, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए एक दफ़ा। और कभी कभी समझ नहीं आता कि घर में क्या बनाया जाए, तो ये इतनी आसान सी डिश है, आप इसको झटपट बना सकते हैं। जब कुछ आपको समझ ही ना आए कि आपको क्या बनाना है तो आप ये बना लें, झटपट बन जाएगा और बनता भी बहुत टेस्टी है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स में मुझे बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। मेरे तीनों अकाउंट्स को जाके फॉलो कर लें। इंशाअल्लाह फिर मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।